दोस्तों लोगसभा चुनाओ कि जितनी जोरदार जंग, जितना धुआधार प्रचार, जितनी तूफानी रैलियां आपने और हमने सड़क पर देखी हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा चुनाओ सोशल मीडिया पर लड़ा गया, सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लेटफॉर और चाहे यूट्यूब हो, तमाम प्लेटफॉर्म्स पर सियासी दलों में जंग देखने को मिली, यानि लड़ाई सिर्फ सलक तक नहीं थी, सभाओं तक नहीं थी, सोशल मीडिया तक भी थी, कॉंग्रिस की बड़ी नेता है, सोशल मीडिया डेपार्टमेंट के चेर परसन है, सुप्रिया श्रीनेत, सुप्रिया श्रीनेत ने एक कैलकुलेटड डेटा देश के सामने रखा है, उनका ये दावा है कि काफी रिसर्च के बाद, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेस्बुक के तमाम जो आंकले हैं, उनका विशलेशन करने के बाद, ये आंकला के सामने रखा गया है, और सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर, ये सुप्रिया श्रीनेत का कहना है, कि सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर कॉंग्रेस ने भारती जनता पार्टी को पचाला है, दोस्तों इससे जुड़ी एक और स्टोरी हम कर चुके हैं, वो भी आप हमारी वीडियो सेक्शन में जाकर जरूर देखिए, जिसमें हमने ये डेटा एनलाइज करने की कोशिश की है, कि सोशल मीडिया के प्रचार में राहुल गांधी से नरेंद्र मोधी कहां पर पीछे रह गए, और आज बात कॉंग्रेस के इस डेटा की, कॉंग्रेस ने इस पीरिड में, सोला मार्च से तीस मई के पीरिड में, यूट्यूब पर कॉंग्रेस को 613 मिलियन व्यूज मिले हैं, जबकİ भारती जनता पार्टी को 150 मिलियन व्यूज, यानि 150 मिलियन व्यूज, बात अगर इंस्ट्याग्राइम के एवरेज लाइक्स की करें, तो तमाम डेटा को calculate करने के बाद इस period में जो average likes हैं वो 1,22,000 हैं जबकि भारती जनता पार्टी को 26,945 बात अगर Twitter की करें यानि X की करें तो जो average like Congress के हैं वो 2,500 से 3,000 हैं जबकि भारती जनता पार्टी के 260 से 300 हैं Facebook के average likes की बात करें तो Congress के average like 1200 से 1500 के बीच हैं जबकि भारती जनता पार्टी यहां 500 से 500 के बीच में हैं YouTube के आंकले को लेकर सुप्रिया श्रिनेत ने क्या कहा पहले उनका बयान सुन लीजिए YouTube पर मार्च से माई के बीच में और मैं 16 मार्च के डेटा से बात करी हूँ कि जिस दिन चुनाओ अनाउंस हुआ था उससे 30 माई तक का डेटा है 613 मिलियन व्यू कॉंग्रेस पार्टी के थे 1500 मिलियन व्यू भाजपा के थे तो कहीं न कहीं YouTube पर भी लोग हमारी बात सुन रहे थे हमारे नेताओं को सुन रहे थे हमारी रैलियों को सुन रहे थे हमारी प्रेस कॉंफरेंस को सुन रहे थे दोस्तों आज की तारीक का जो यूवा है जो यूथ है वो Instagram पर अपना ज्यादा वक्त बिताता है, अपने आपको Instagram से ज्यादा connected पाता है Instagram का जो Congress का data हमने आपको बताया, average likes का वो 1,22,000 है जबकि BJP का 26,945 है, और अगर हम आपसे Insta reach की बात करें Insta की जो reach है, वो March में Congress की रही 78 millions, जबकि मई आते आते ये 154 million हो गई यानि अगर आप देखें, तो लगभग 2 गुने के करीब, Instagram के data पर भी सुप्रिया शिनेत में अपनी बात रखी है ज़ादा तर users जो होते हैं वो young होते हैं, Instagram पे हमारी average like 1,21,000, BJP की average like 26,945, ये दिखाता है आपको की daily follower जब हमारे 33,000 बढ़ रहे थे तो BJP के 5,300 बढ़ रहे थे, तो कहीं न कहीं जो युवा देश है, जो young है, जो इस चुनाओ के, का निरधारन करेंगे, जो निरणए करेंगे, की सरकार किसकी बनेगी, वो Congress की बात सुन रहा था, Congress के निताओं की बात सुन रहा था, Congress का narrative सुन रहा था, Congress के उठाएं मुद् के बारे में बात की, अगर हम reach के बारे में बात करें, तो जो data सामने आया है, 16 March से 30 मई के बीच, जो Congress की तरफ से बताया जा रहा है, Facebook Reach में, March में Congress की रीच जो थी, वो Facebook पर 50 मिलियन थी, जबकि मई में ये बढ़कर 105 मिलियन हो गई, ट्विटर के impressions, यानि X के impressions की हम अगर आ 28 मिलियन, YouTube के व्यूज की बात करें, तो March में व्यूज थे, एवरेज व्यूज जो थे, वो 80 मिलियन तक गए थे, और जो मई के व्यूज गए, वो 233 मिलियन तक गए, यानि सोशल मीडिया के तमाम अलग-अलग platforms पर Congress, भारती जनता पार्टी को पचारते हुए नजर आई, अगर सुप्रिया श्रीनेत के इन आंकलों, इन दावों पर हम यकीन करें, जो सुप्रिया श्रीनेत ने पुरदेश के सामने रखे हैं, तो ये पता चलता है कि Congress ने भारती जनता पार्टी को चुनावी प्रचार में, सोशल मीडिया की लडाई में, बहुत पीछे छोड़ दिया है, बहुत पचार दिया है, अब सोशल मीडिया के इन आंकलों का कितना असर नतीजों पर होगा, इसका भी विशलेशन चार जून के बाद होगा